अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ butter Garlic Chicken बनाने की रेसिपी, जो कि एक चिकन की बहुत ही क्विक और बहुत ही टेस्टी स्टार्टर रेसिपी है। बहुत आसानी से बन जाती है और ख़ास बात यह है कि जब आप इसको अपने फैमिली मेम्बर्स को खिलाएंगे तो उनको एक नई तरह की डिश का टेस्ट मिलेगा और उनको ये पसंद भी बहुत आएगी। तो चलिए देखते हैं चिकन की इस आसान और टेस्टी रेसिपी को हमें किस तरह से बनाना है और हमें क्या-क्या Ingredients चाहिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Butter Garlic Chicken बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर boneless chicken लिया हुआ है। आप इसको बोन्स के साथ भी बना सकते हैं, अगर आपके पास बोन्स के साथ चिकन है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर चिकन के मैंने डेढ़ से दो इंच के पीसेस लिए हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप जो इसके पीसेस लें वो एक एक इंच के लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, या फिर आप चिकन के पीसेस को पतला और लंबा भी काट सकते हैं। अब हम इसमें एक टीस्पून डाल देंगे नमक। मैं यहाँ पर पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ, आप नॉर्मल सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ आधा टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ काली मिर्चों का पाउडर। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक अंडे की सफ़ेदी। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो आप अंडे की सफ़ेदी को स्किप भी कर सकते हैं, मत डालिएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून अदरक का पेस्ट और एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट। और इसी के साथ मैं इसमें डालूँगी दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर, या फिर आप अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अच्छी तरह से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अब अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको दस पंद्रह मिनट के लिए मैरिनेट कर सकते हैं, और अगर टाइम की शॉर्टेज है तो फिर आप इसको डायरेक्ट भी पका सकते हैं। तो मैं इसको पंद्रह मिनट मैरिनेट करूँगी, उसके बाद मैं इसको कुक करूँगी। चिकन को मैंने पंद्रह से बीस मिनट के लिए मैरिनेट कर लिया है। अब हम एक पैन लेंगे और इसमें दो टेबल स्पून तेल को गरम कर लेंगे। और जब तेल गरम हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे अपना मैरिनेट करा हुआ चिकन। तो सारा ही चिकन हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, जिससे कि जो कॉर्नफ्लावर और अंडे वगैरह की कोटिंग है वो चिकन के ऊपर अच्छे से फिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने इसको चार से पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया था। अब हम इसको ढक देंगे और ढक कर इसको बारह से पंद्रह मिनट के लिए कुक करेंगे बिल्कुल धीमी आंच पर। मैंने इसमें पानी शामिल नहीं करा है, लेकिन अगर आपको ज़रूरत महसूस होती है तो आप इसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी डाल सकते हैं। लेकिन आप देखेंगे जब आप इसको ढककर पकाएंगे तो यहाँ पर ये जो चिकन है ख़ुद ब खुद थोड़ा बहुत पानी छोड़ने लगेगा, जिस पानी में चिकन अपने आप गल जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगी, ये देखिए चिकन ने पानी छोड़ दिया है, लेकिन अगर आपको ज़रूरत महसूस होती है तो आप डाल लीजिएगा बेफिक्र होकर। और क्योंकि ये चिकन के थोड़े बड़े पीसेस हो गए मेरे, तो मैं इसको तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए पकाऊंगी। लेकिन अगर आपके पीसेस छोटे हैं तो आप इनको आठ से नौ मिनट के लिए पका सकते हैं धीमी आंच पर।
यहाँ पर चिकन को मैंने तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर पकाया है और चिकन अच्छी तरह से गल चुका है। अब हमें गैस की फ्लेम को हाई कर देना है और इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। थोड़े थोड़े से इसमें गोल्डन मार्क्स आ जाएं तब तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चिकन में गोल्डन मार्क्स टाइप से आ गए हैं जैसे कि हमको चाहिए थे। बस इस टाइम पर हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और इसको हम रख देंगे एक साइड में। उधर हम बना लेते हैं एक बटरी garlic सॉस। तो इसके लिए हम एक पैन ले लेंगे और इसमें दो टेबल स्पून के करीब डाल देंगे butter, यानी कि मक्खन। मैं यहाँ पर सॉल्टेड मक्खन का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अनसॉल्टेड भी यूज़ कर सकते हैं। एक टेबल स्पून बारीक कटा हुआ इसमें लहसुन डाल देंगे और हल्का सा इसको फ्राई कर लेंगे। जब तक लहसुन थोड़ा सा सॉफ्ट नहीं हो जाता है और लहसुन का फ्लेवर butter में रिलीज़ नहीं हो जाता है तब तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। अब मैं इसमें वन थर्ड कप के करीब डाल रही हूँ हरी प्याज, जिसको मैंने उसके सफ़ेद हिस्से के साथ काटा हुआ है। तो आधा यहाँ पर सफ़ेद हिस्सा है और आधा हरा हिस्सा है हरी प्याज का। अगर आपके पास हरी प्याज नहीं है तो आप जो सिंपल प्लेन जो प्याज होती है नॉर्मल घर में उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसमें एक टेबल स्पून डाल रही हूँ कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर, जिसको मैंने वन थर्ड कप पानी में घोल लिया था और इसको मिला देंगे। पका लेंगे जब तक कॉर्नफ्लावर पक नहीं जाता है। और अब हम डाल देंगे इसके अंदर चिकन जो हमने पका कर रखा हुआ था और इसको मिला देंगे। अच्छी तरह से हमें मिक्स कर देना है बटरी garlic मिक्सचर को चिकन के साथ। और इसी के साथ हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर और हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें डाल लेंगे, या फिर आप टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और हाँ, आप इसमें हरी मिर्चों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको पसंद है तो डाल लीजिएगा। एक टेबल स्पून इसमें सिरका डालेंगे और एक टीस्पून डाल देंगे soy sauce. Soy sauce नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, मत डालिएगा। अच्छी तरह से इसको मिला देंगे। ये सारे मसाले अच्छी तरह से चिकन में मिक्स हो जाएं तब तक हम इसको मिलाएंगे। तो यहाँ पर सारे मसाले अच्छी तरह से चिकन में मिक्स हो चुके हैं और हमारा butter garlic chicken बनकर तैयार है। और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसको एक बार बनाएंगे तो डेफिनेटली आपको पसंद आएगा और दोबारा आप इसको ज़रूर से बनाना चाहेंगे। आप इसको फ्राइड राइस के साथ या फिर ज़ीरा राइस के साथ, आ, काजू राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। प्लेन राइस के साथ भी अच्छे लगते हैं। और आप इसको एज आ स्टार्टर भी सर्व कर सकते हैं। सिंपली फोक से खाइए तब भी आपको बहुत पसंद आएंगे। तो इस तरह से ये हमारी रेसिपी तैयार है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो इस तरह से ही हमारी आसान सी बहुत टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार है, जो कि आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को बहुत पसंद आएगी। एक बार इसको ट्राई करिएगा और मुझको बताइएगा आपका butter garlic chicken कैसा बना। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चिकन की एक स्टार्टर रेसिपी, जो कि हैदराबाद की एक फ़ेमस रेसिपी है और इसका नाम है Chicken Majestic, जो कि बनाना भी बहुत आसान है और टेस्टी भी बहुत बनती है। तो चलिए देखते हैं हमें Chicken Majestic किस तरह से बनाना है।
Chicken Majestic बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हाफ़ के जी boneless Chicken लेंगे और इसको इस तरह से पतली और लंबी स्ट्रिप्स में काट लेंगे। अब इसमें एक टीस्पून डालेंगे नमक और एक टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर डालेंगे। एक टीस्पून अदरक का पेस्ट और एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट डालेंगे और नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे। तकरीबन दो टीस्पून नींबू का रस इसमें निचोड़ेंगे। इसी के साथ इसमें डालेंगे एक अंडा। अंडे को इसकी जर्दी के साथ डालेंगे। और अब इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर या फिर आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और अच्छी तरह से मिला देंगे इसको। और हाँ, इसमें हाफ़ टी स्पून के करीब हल्दी का पाउडर भी डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे इसको। और कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको मैरिनेशन के लिए रख देंगे। तो इसको हम ढक कर रख देते हैं पंद्रह बीस मिनट के लिए। इस दरमियान हम एक मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक मसाला हमें तैयार करना है जिसको हम बनाकर एक साइड में रख लेंगे। वन बाय फोर कप इसमें डालेंगे दही और इसी के साथ इसमें हाफ़ टी स्पून के करीब डालेंगे हल्दी का पाउडर और हाफ़ टी स्पून डालेंगे लाल मिर्चों का पाउडर और एक टीस्पून डालेंगे धनिया का पाउडर और आधा टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डालेंगे और आधा टीस्पून नमक डालेंगे या फिर टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं आप। और दो टीस्पून डालेंगे soy sauce और मिला देंगे इसको अच्छी तरह से। और इस मसाले को अभी हम एक साइड में रख देंगे, इसका इस्तेमाल हमें बाद में करना है। मीडियम फ्लेम पर तेल को गरम करेंगे। यहाँ पर हमें चिकन के पीसेस को डीप फ्राई करना है। जब तेल प्रॉपर मीडियम हॉट हो जाएगा इसके अंदर हमें चिकन के पीसेस ड्रॉप कर देना है। एक मिनट तक हमें इसको टच नहीं करना है। एक मिनट के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देना है और चिकन के पीसेस को टर्न कर देना है, ऊपर नीचे कर देना है। और अब हमें इसको धीमी आंच पर पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है, जिससे कि चिकन के पीसेस अच्छी तरह से गल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी कोटिंग थोड़ी सी फर्म हो गई है। तो अब मैं इसकी साइड को बदल रही हूँ। धीमी आंच पर इसको पका लेना है जिससे कि चिकन अच्छी तरह से गल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चिकन अच्छी तरह से गल भी चुका है और अच्छा सा इसमें कलर भी आ गया है। तो अब हमें इसको निकाल लेना है और बाकी का जो चिकन है वो भी सेम इसी मेथड से हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर चिकन को मैंने दो बैचेस में फ्राई किया था। तो सभी चिकन को मैंने फ्राई कर लिया है। अब हम यहाँ पर एक पैन लेंगे और इसमें दो टेबल स्पून के करीब तेल डालेंगे। और तेल जब गर्म हो जाएगा इसमें एक टेबल स्पून बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे, एक से दो हरी मिर्चें डाल देंगे या फिर आप टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, और आठ से दस करी पत्ते डाल देंगे। और लहसुन को हल्का सा सॉफ्ट हो जाने तक फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा इसका कलर नहीं बदलना है। अब हमने जो मसाला तैयार करा था वो हम इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर डेढ़ से दो मिनट के लिए इस मसाले को भून लेंगे। हमें इसको जब तक भून लेना है जब तक तेल सरफेस पर नहीं आ जाता है। तो ये देखिए मसाला भुन चुका है और तेल सरफेस पर ऊज़ आउट होने लगा है। तो अब हमने जो चिकन फ्राई किया है वो हमें इसमें डाल देना है और अच्छी तरह से इस मसाले को चिकन के साथ कोट कर लेना है।
तो यहाँ पर मसाला अच्छी तरह से चिकन के हर पीस पर कोट हो चुका है और हमारा Chicken Majestic बनकर तैयार है। अब मैं इसके ऊपर थोड़े से हरे धनिया के पत्ते डालूँगी। आप यहाँ पर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च चॉप करके डाल लीजिएगा। मिला देंगे इसको और बस अब हम इसको सर्व कर लेंगे। तो इस तरह से बहुत ही इजी और बहुत ही क्विक हमारा chickenstarter बनकर तैयार है, जो कि बहुत टेस्टी बनता है और आपने देखा इसको बनाना भी कितना आसान था। अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ boneless Chicken Fry बनाने की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान रेसिपी है। आपका Chicken Fry बाहर से एकदम क्रिस्पी होगा और अंदर से एकदम सॉफ्ट और जूसी। बस आपको मेरे बताए हुए टिप्स फॉलो करने और साथ में ये बहुत डिलीशियस सी चटनी भी बनने वाली है, जो कि इसके टेस्ट को दुगना कर देगी। तो चलिए देख लेते हैं ये super delicious boneless Chicken Fry हम किस तरह से बनाएंगे। Chicken Fry बनाने के लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ 300 ग्राम boneless Chicken। मैं यहाँ पर थाइस के पीसेस यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो ब्रेस्ट के भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप Chicken Fry बनाने जा रहे हैं तो अगर आप एक स्टेप उसमें कर लेंगे और वो स्टेप है उसकी ब्राइनिंग, तो यकीन माने आपका जो Chicken Fry बनकर तैयार होगा वो बेहद लजीज, बहुत टेस्टी बनेगा और हर कोई आपसे उसकी रेसिपी पूछेगा। ब्राइनिंग से क्या होता है, जो अंदर तक टेस्ट होता है नमक और सिरके का, वो अंदर तक चला जाता है और चिकन अंदर से फीका नहीं लगता है। तो ब्राइनिंग के लिए बस दो ही इंग्रेडिएंट चाहिए होते हैं, वो है नमक और सिरका, और थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है, जैसे आप आधा घंटा, पौन घंटा, एक घंटा या फिर ज़्यादा टाइम है तो 2-3 घंटा उसमें रख दें, फिर आप Chicken Fry बनाएं तो आप देखेंगे बहुत टेस्टी आपका Chicken Fry बनकर तैयार होगा। तो चलिए अब पहले इसकी ब्राइनिंग कर लेते हैं। तो ब्राइनिंग के लिए हमें क्या करना है, चिकन को पानी में अच्छी तरह से डुबो देना है और फिर इसमें नमक डालना है। तो ये थोड़ा सा चिकन है 300 ग्राम, तो मैं बस 1 टीस्पून नमक डाल रही हूँ और 2 टीस्पून के करीब इसमें सिरका डाल देंगे। अच्छी तरह से इसको मिला देंगे और टाइम के हिसाब से इसको छोड़ देंगे, आधे घंटे के लिए, पौन घंटे के लिए। आ, मतलब आप जितना इसको ज़्यादा छोड़ेंगे उतना ही अच्छा आपका चिकन ब्राइन होगा और फिर ये गल भी जाता है तो इसकी कुकिंग टाइमिंग भी कम हो जाती है, यानी कि इसको पकने में फिर ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। जब आपका चिकन ब्राइन हो जाए तो फिर आप इस चिकन को 3-4 पानी से, साफ़ पानी से धो लीजिएगा। हमें इसमें से नमक और सिरके का पानी हटा देना है और 3-4 पानी से इसको अच्छी तरह से धो लेना है। और फिर इसका जो पानी है उसको बिल्कुल अच्छे से ड्राई कर लीजिएगा। इसको 5-7 मिनट के लिए छन्नी के ऊपर रख दीजिएगा, जिससे कि इसमें जितना भी एक्सेस पानी है वो रिमूव हो जाएगा। उसके बाद ही हम इसमें मसाले शामिल करेंगे। तो ये प्रोसेस मैं कर लेती हूँ, फिर हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। तो यहाँ पर मैंने चिकन को धो लिया है और पानी भी सुखा लिया है। तो अब मसाले इसमें डाल लेते हैं। मैं इसमें थ्री बाय फोर टी स्पून के करीब डालूँगी नमक और 1 टीस्पून के करीब मैं इसमें लाल मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ। 1 टीस्पून मैंने डाली है इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि इसका रंग अच्छा आएगा। 1 टीस्पून डालेंगे धनिया का पाउडर, 1 टीस्पून डाल देंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और एक तिहाई टीस्पून डाल देंगे हल्दी का पाउडर, आधा टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और एक टीस्पून डाल देंगे इसमें चाट मसाले का पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। और ये थोड़ा सा मैं इसमें फूड कलर डाल रही हूँ, red orange food colour. Optional है, नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर दीजिएगा। एक टेबल स्पून डाल देंगे इसमें बेसन, एक टेबल स्पून डाल देंगे बारीक वाली सूजी। सूजी डालने से ये एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनेंगे, नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। एक टेबल स्पून डाल देंगे कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट या फिर चावल का आटा। और थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे एक टीस्पून के करीब। और अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। तो बस एक टीस्पून अदरक, एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट डाला है मैंने और एक नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे। और अच्छी तरह से इन मसालों को हमें हाथों की मदद से मिला देना है। और टाइम की सहूलियत के हिसाब से इसको मैरिनेट कर लेंगे, क्योंकि मैंने ऑलरेडी ब्राइनिंग करी हुई है तो मैं इसको बहुत ज़्यादा मैरिनेट नहीं कर रही हूँ, मैं बस आधे घंटे के लिए कर रही हूँ, लेकिन आप ज़्यादा टाइम के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं, ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हैं। इधर हम इसके साथ सर्व करने के लिए एक मज़ेदार सी चटनी बना लेते हैं। एक मुट्ठी ले लेंगे हरा धनिया, पुदीना भी आप डाल सकते हैं आधा मुट्ठी, तीन चार हरी मिर्च ले लेंगे या फिर टेस्ट के हिसाब से ले लीजिएगा। और तीन मैं इसमें लहसुन के क्लोव्स डाल रही हूँ और इसी के साथ इसमें डालेंगे तीन से चार टीस्पून दही और आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे और साथ में डालेंगे इसमें आधा टीस्पून नमक या फिर टेस्ट के हिसाब से आप नमक डाल लीजिएगा। अब बग़ैर पानी डाले इसको पीस लेते हैं। अगर ज़रूरत महसूस होती है तो थोड़ा सा पानी आप इसमें डाल सकते हैं। तो चलिए इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी चटनी हो चुकी है ग्राइंड और बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त हमारी ये चटनी बनकर तैयार हुई है, जो किसी भी Chicken Fry या किसी भी कबाब के टेस्ट को दुगना कर देती है। तो इसको आप बना लेंगे तो आपके Chicken Fry का टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो चलिए अब चिकन को हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर मैंने तेल को गर्म कर लिया है। जब तेल प्रॉपर मीडियम हॉट हो जाएगा तभी हमें इसमें चिकन के पीसेस डालने हैं। कच्चे तेल में चिकन के पीसेस मत डालिएगा, वरना सारा मसाला तेल में बह जाएगा। और जब इसमें आप चिकन के पीसेस डालें तो एक मिनट के लिए इसको टच मत कीजिएगा। गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पर लो कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी तेल बहुत तेज़ गर्म है। मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको गर्म किया था, तो अभी इसका टेम्परेचर थोड़ा कम कर देंगे क्योंकि हमें चिकन को गलाना भी है। तो लो फ्लेम पर इसको चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, साइड्स बदलते रहेंगे। और अगर आप बोन्स के साथ चिकन पका रहे हैं तो इसकी कुकिंग टाइमिंग थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि आठ से दस मिनट लग सकते हैं आपको इसको लो फ्लेम पर पकाने में। लेकिन क्योंकि ये बोनलेस चिकन है और चिकन थाइस के पीसेज हैं तो ये चार से पाँच मिनट में गल जाएंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद जब चिकन की कोटिंग फर्म हो गई तब मैंने इसकी साइड को बदल दिया है और अब लो फ्लेम पर मैं इसको चार से पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। बीच बीच में साइड से इसकी टर्न करते रहेंगे जिससे कि चिकन हर तरफ से गल जाएगा। और लास्ट के एक से दो मिनट गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे जिससे कि जो चिकन की आउटर कोटिंग है वो क्रिस्पी हो जाएगी। तो इस इस पॉइंट पर मैंने गैस की फ्लेम को हाई कर दिया है और हमारा Chicken Fry बनकर तैयार है।
और यहाँ पर हमारा boneless Chicken Fry बनकर तैयार है और आप देख सकते हैं कितना परफेक्टली डन है। आउटर कोटिंग भी इसकी कितनी क्रिस्पी लग रही है और अंदर से भी ये परफेक्टली कुकड है। बस आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखें जब आप Chicken Fry बनाएं। पॉसिबल हो तो चिकन की ब्राइनिंग कर लें और जब चिकन को फ्राई करें तो पहले तेल को प्रॉपर मीडियम गर्म कर लें। जब वो अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद ही इसके अंदर चिकन के पीसेस ड्रॉप करें। और जब आप चिकन के पीसेस ड्रॉप कर दें तो एक डेढ़ मिनट के लिए उसको टच ना करें ताकि उसकी जो आउटर कोटिंग है वो फर्म हो जाए। उसके बाद ही उसकी साइड्स को बदलें। इन सब चीज़ों का आप फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे आपका Chicken Fry एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगा। अब जब आप दोबारा से चिकन को फ्राई करें तो तेल को फिर से प्रॉपर मीडियम हॉट कर लें। उसके बाद ही इसके अंदर चिकन के पीसेस ड्रॉप करें और फिर से सेम उसी प्रोसीजर से इसको फ्राई कर लें। तो सुना आपने कितना क्रिस्पी हमारा Chicken Fry बनकर तैयार हुआ है। एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाना है तो इसमें थोड़ी सी सूजी डाल लीजिएगा, जिससे कि बहुत क्रिस्पी आपका Chicken Fry बनकर तैयार होगा। या फिर चावल का आटा डाल लीजिएगा। और अंदर से भी आप देख सकते हैं एकदम परफेक्टली डन है और कितना जूसी लग रहा है। अंदर से भी ये बहुत जूसी बनकर तैयार हुआ था। और ये जो हमने चटनी इसके साथ बनाई है तो इसको ज़रूर बना लीजिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। ट्राई कीजिएगा, अपनी फीडबैक्स मुझको ज़रूर दीजिएगा आपका boneless Chicken Fry कैसा बना।
रेसिपी पसंद आई है तो
प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।